नमस्कार, कृषि दर्शन के लाइव फोन इन कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आप जानते हैं आपका फोन इन कार्यक्रम है जहां आप हमसे सीधे सीधे दूरभाष पर बात भी कर सकते हैं और आज के विषय संबंधित किसी भी समस्या का समाधान स्टूडियोज में उपस्थित हमारे विशेषज्ञों द्वारा पा सकते हैं। हमसे बातचीत करने के लिए आप हमारे टेलीफोन नंबर्स नोट कर लें। हमारे दूरभाष नंबर हैं दो आठ शून्य शून्य एक सात सात और दो आठ शून्य शून्य एक सात आठ। यदि आप शिमला से बाहर से कॉल करेंगे तो शिमला का एसटीडी कोड यानी शून्य एक सात सात लगाना ना भूलें। टेलीफोन नंबर एक बार फिर नोट कर लें, दो आठ शून्य शून्य एक सात सात और दो आठ शून्य शून्य एक सात आठ। हमारे आज के इस कार्यक्रम में जो चर्चा के लिए विषय चुना गया है वो है सरकार द्वारा कृषि विभाग के तहत चलाई जा रही विभिन्न योजनाएं। जी हाँ, इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में उपस्थित है हमारे आज के विशेषज्ञ डॉक्टर अश्वनी दत्ता। आप कृषि विभाग के शिमला स्थित कार्यालय में उप निदेशक के पद पर कार्यरत हैं। डॉक्टर दत्ता, आपका स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर दत्ता, जैसे आज हम बात कर रहे हैं कि कृषि विभाग द्वारा जो किसान भाइयों के उत्थान के लिए कौन कौन सी योजनाएं चल रही हैं, उनके बारे में आपसे विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले तो अगर हम जानना चाहें कि कौन कौन सी मुख्य ऐसी लोकप्रिय आप समझते हैं योजना है जो प्रदेश में चल रही हैं।
डॉक्टर मेहता, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा, क्योंकि हमारे सरकार द्वारा जो है स्टेट राज्य सरकार द्वारा भी चलाई जा रही है, केंद्र द्वारा भी हमारी योजनाएं चलाई जा रही है, जिसमें से कुछ महत्वपूर्ण स्कीमों के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ जिसका कि हमारे किसान भाई लाभ ले सकते हैं।
जी। जी। जी जी।
जैसे कि हमारा सब आजकल जैसे हाल ही में जो एक कार्यक्रम शुरू हुआ जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना शुरू हुई है हमारी।
अच्छा।
उसके बाद प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना शुरू हुई है हमारी।
हम्म हम्म।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना हमारी एक बहुत महत्वपूर्ण योजना है हमारी। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है हमारी।
हम्म हम्म।
मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना है हमारी। और मुख्यमंत्री जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट की जो मेन स्कीम है, जैसे मुख्यमंत्री नूतन पॉलीहाउस परियोजना है जो हाल ही में अभी हम शुरू करने वाले हैं।
हम्म हम्म। जी।
मुख्यमंत्री किसान एवं खेतीहर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना है हमारी। मुख्यमंत्री ग्रीन हाउस नवीनीकरण योजना है हमारी।
हम्म हम्म।
उसके बाद प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना है हमारी। सौर सिंचाई योजना है हमारी।
हम्म हम्म।
उसके बाद हमारे पास राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना है हमारे पास, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना है, राष्ट्रीय बाकी कृषि विस्तार एवं तकनीक का कार्यक्रम भी हम करते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म।
कृषि विविधीकरण परियोजना जिसको जायका के नाम से जाना जाता है। उसके बाद हम कई सिंचाई योजना के काम भी करते हैं, जैसे सूक्ष्म सिंचाई के माध्यम से ए, ए, हम कुशल सिंचाई योजना का कार्यक्रम भी हमारा एक बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम है।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद राज्य कृषि यांत्रिकरण कार्यक्रम है कि ये भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट कार्यक्रम है हमारा। प्रभाव सिंचाई योजना है, ये भी हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट कार्यक्रम है।
अच्छा डॉक्टर दत्ता, आपने विभिन्न योजनाएँ जो हैं जो केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित हैं और राज्य सरकार द्वारा जो प्रायोजित जो प्रदेश में आपके विभाग द्वारा चलाई जा रही हैं, इसमें अगर हम लोकप्रिय योजनाओं की बात करें, सबसे पहले जैसे आपने कहा जो प्रधानमंत्री या केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित है किसान सम्मान निधि योजना, उसके बारे में आप हमें बताएँ कि किसान कौन कौन से किसान जो है किस श्रेणी के किसान भाई जो हमारे इस योजना का लाभ ले सकते हैं और उसकी प्रक्रिया क्या रहेगी उसका लाभ लेने के लिए, कि कहाँ वो संपर्क कर सकते हैं, क्या क्या उसको फॉर्मेलिटी पूरी करनी पड़ती है, इसके बारे में थोड़ा बताएँ।
हमारा जो ये जो प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना जो अभी शुरू हुई है, ये हाल ही में हमने इसमें कैंप भी लगाए हैं, ब्लॉक लेवल पर हमने कैंप भी लगाए हैं, दो दो कैंप भी लगाए हैं हमने इसमें, और इसमें हमने विभिन्न किसानों को जागरूक भी किया है।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। जी।
इसमें ऐसा है कि जिसके पास फार्मर्स के पास ज़मीन है, स्मॉल एंड मार्जिन फार्मर्स के पास, उनको पेंशन की इसमें सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अलाउ किया है।
जी। जी।
और इसमें जो हम मैक्सिमम पेंशन जो है तीन हज़ार रुपये तक, जैसे वो साठ साल की सुपरनेशन अपनी पूरा कर लेता है, लेकिन ये उसका अठारह से चालीस साल तक की आयु में जो है उसको पचपन रुपये से दो सौ रुपये तक की उसमें उसको हर महीने जो है उसको जमा करना पड़ेगा।
अच्छा। हम्म हम्म।
इतना ही पैसा जो है सरकार भी इसमें जमा करेगी।
हम्म हम्म। जी।
और जो हमारा जैसे ही उनका सिक्सटी ईयर्स पूरा हो जाता है तो उसके बाद जो है उनको जो है वो पेंशन जो दे दी जाएगी।
हम्म हम्म।
अगर इस इस श्रेणी में कोई किसी किसी जैसे किसी की कोई डेथ हो जाती है, जैसे कोई, तो उसके स्पाउस जो है उसको फिफ्टी परसेंट जो है पेंशन जो है, जैसे पंद्रह पंद्रह जैसे तीन हज़ार रुपये मिल रही है तो पंद्रह सौ रुपये का उसको पात्रता मिलेगी इसमें।
जी। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इसमें ऐसा भी है कि जैसे किसी के अगर दस साल से पहले पहले वो चाहता है कि हम इस स्कीम से बाहर निकलना चाहते हैं, तो जो उसने पैसा जमा किया है उस पर जो बैंक इंटरेस्ट उसको जो भी है, जो भी जो उसमें मिलेगा तो उसको वो उसको मिल सकता है, उसको पैसे वापस मिल सकते हैं अगर वो चाहे कि मैं दस साल से पहले पहले।
अच्छा। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अगर दस साल से बात करता है तो उसमें जो है वो उसमें इंटरेस्ट भी मिलेगा और जो कॉर्पस फंड जो गवर्नमेंट भी जिसमें जमा कर रही है, क्योंकि जितना पैसा हम जैसे पचपन रुपये जमा कर रहे हैं तो पचपन रुपये गवर्नमेंट भी जमा कर रही है, तो उसमें जो इंटरेस्ट लगेगा वो उनको जो है वापस किया जाएगा अगर वो नहीं आगे कराना चाहते इस पेंशन योजना को।
जी। हम्म। जी। नहीं तो जैसे आपने पेंशन योजना की बात की तो जो योजना इतनी अच्छी है कि आपने कहा कि पैंतालीस से पचपन,
नहीं, इसमें ऐसा है कि अठारह साल से चालीस साल तक की उम्र में, से चालीस साल की पात्रता वही होगी अठारह से चालीस साल तक।
अच्छा अठारह साल से चालीस साल के जो, अच्छा तो किस श्रेणी के इसमें आ सकते हैं? कोई लघु सीमांत किसान है या बड़े भी इसमें?
इसमें हाँ लघु समान किसान इसमें आ सकते हैं, इसमें सारे के सारे किसान हाँ आ सकते हैं इसमें।
अच्छा केवल आ, तो आ, मतलब लघु सीमांत जो किसान है वो इस स्कीम का जो योजना का लाभ उठा सकते हैं और साठ वर्ष की आयु के बाद उन्हें पेंशन मिलनी आरंभ होगी इसमें।
हाँ साठ वर्ष, ठीक है, हाँ जी सर।
अच्छा, दूसरी आपने किसान मानधन योजना के बारे में भी आपने बताया, उसके बारे में थोड़ा सा बताएँ।
जो किसान आपकी सम्मान निधि योजना है, ये तो अभी जो हमने किया किसान मान धन योजना, ये तो हो गई अभी।
ये तो बात हो गई। हाँ जी। हम्म हम्म।
जो किसान सम्मान निधि योजना है, इसमें हमारे को जो आपको पता ही है कि पिछले बारी जो है जैसे हमारे दिसंबर में ये योजना शुरू हुई थी और इसमें हर एक किसान को जो छः हज़ार रुपये जो है उसको मिलेगा, चाहे वो के पहले तो स्मॉल एंड मार्जिन फार्मर्स, तो अब इसमें और भी किसान आ सकते हैं जो रह गए थे वो भी इसमें अप्लाई कर रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा, इस योजना का नाम सम्मान निधि योजना है जो आप ये कह रहे हैं कि जो छः हज़ार आएँगे, या मानधन योजना?
हाँ, इसमें किसान सम्मान निधि योजना है ये, जिसमें छः हज़ार रुपये वार्षिक जो है फार्मर्स को मिलेंगे।
अच्छा, ये है जिसमें छः हज़ार वार्षिक।
तो दो हज़ार रुपये तीन महीने के बाद जो दो हज़ार रुपये उनके उसमें बढ़ेगा।
अच्छा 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 अच्छा। तो उसके लिए पात्रता की अगर हम बात करें, कौन कौन से जो किसान है इसमें लाभ उठा सकते हैं?
इसमें जो स्मॉल एंड मार्जिन फार्मर्स है वो इसमें आएंगे सारे के सारे, इसमें किसानों को मिलेगा।
हम्म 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 हम्म
इसमें जो है ये इसका इस स्कीम का जो है बेनिफिट उठा रहे हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि जैसे पहले होता था कि कुछ किसानों को मिलता था, इसमें लगभग सारे ही किसान जो हमने इन्वॉल्व किए।
हम्म। अच्छा, नहीं तो पात्रता की अगर बात करें, कोई सीमा इसमें निर्धारित की गई है इनकम की, या कोई भूमि कितनी उनके पास खेत होने चाहिए, कोई रकबा?
हाँ, इसमें इस इसमें ऐसा है कि जो किसान कहीं से पेंशन ले रहा है या कोई इनकम टैक्स पेयर है उसको ये चीज़ नहीं दी जाएगी।
हम्म। अच्छा
जो जिसका कोई इनकम टैक्स दे रहा है या किसी इनकम जो, जो है उसमें ज़्यादा है तो उसको हम इसमें स्कीम में नहीं ले रहे हैं।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा, तो डॉक्टर दत्ता, अभी तक हमने बात की है दो योजनाएं जो प्रमुख तौर पर भारत सरकार द्वारा प्रायोजित है और प्रदेश में चल रही है। एक तो आपने कहा कि प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना जो सभी किसान भाइयों के लिए जो पात्रता है, खासतौर पर जो लघु और सीमांत किसान हैं, उनको छः हज़ार, यानी कि अगर हम बात करें दो हज़ार प्रति त्रैमासिक उसको, तो त्रैमासिक तो से तो फिर चार, मतलब यह कि छः इसमें आप मिल सकते, इसमें मिलेंगे।
हाँ हाँ, चार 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 महीने के बाद।
और उसके साथ साथ अगर हम बात करें जो सम्मान निधि योजना की बात की, वो एक तरह से पेंशन प्लान या पेंशन स्कीम होगी सरकार की, जिसमें साठ वर्ष की आयु के बाद आपको तीन हज़ार प्रति माह के हिसाब से पेंशन आपको मिल सकती है। और जैसे आपने बताया, अगर दस साल तक आप इसमें अपना योगदान देंगे और अठारह से चालीस वर्ष तक आपने कहा इसका पचपन रुपये से दो सौ रुपये प्रति माह जो है इसमें योगदान किसान भाइयों का होता है, तो उसके हिसाब से अगर दस साल से पहले आप इस स्कीम से बाहर निकलना चाहते हैं तो आपको जो कॉर्पस आपका जो आपका जमा जो राशि है उस पर बैंक का ऋण आपको उस पर मिलेगा। इसके साथ साथ अगर हम कोई और केंद्र सरकार द्वारा जो प्रायोजित कार्यक्रम या जो योजना प्रदेश में चल रही है उसके बारे में आप बताना चाहेंगे?
तो हमारी एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्कीम है जैसे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना।
अच्छा।
इसमें हमारा दो तरह की, इसमें एक वेदर बेस्ड आती है, एक हमारी जो है इसमें ये किसान के लिए जो है हम एक प्रधानमंत्री किसान इसमें योजना आती है, फसल बीमा योजना आती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म, जी जी।
तो इसमें जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में जो है इसमें हम दो तरह की मतलब तो जैसे खरीफ के लिए, जैसे आजकल खरीफ चला हुआ है तो उसमें मक्की और धान की हम फसल इसमें यूज़ करते हैं।
जी। ठीक है।
लेकिन रबी के लिए जैसे हमारे पास गेहूँ को इसमें इसमें हमने इंक्लूड किया है।
हम्म। अच्छा।
तो अब इसमें ऐसा है कि जो आपके खरीफ का जो है उसमें हम दो परसेंट जो है प्रीमियम हम फार्मर से लेते हैं और जो हमारे रबी है उसमें डेढ़ परसेंट प्रीमियम हम फार्मर से लेते हैं।
हम्म।
इसी तरह से हमारे पास वेदर बेस्ड जो स्कीमें हैं उसके लिए भी हमने जो वेदर बेस्ड पर वो भी हमने यहाँ पर जो है इस बारी ये भी चली हुई है कि बहुत ही महत्वपूर्ण स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट की।
अच्छा। हम्म।
तो इसमें ऐसा है कि फिफ्टी परसेंट पैसा जो है अगर बाई the वे डेढ़ परसेंट या दो परसेंट से ऊपर अगर जो कंपनी है उसका बढ़ बढ़ती है तो उसमें फिफ्टी परसेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी और फिफ्टी परसेंट जो है स्टेट गवर्नमेंट उसमें वहन करेगी।
अच्छा। प्रीमियम राशि जो होती है। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म
और इसके लिए हमारे पास जो है टोल फ्री नंबर भी है, अगर किसी को चाहिए। कई बारी फार्मर्स कहते हैं कि हमारे को जो है पैसा नहीं मिला है, तो मैं उनको किसानों को इसमें बता देता हूँ कि जैसे हमारे पास यहाँ पर वेदर बेस्ड के लिए जो S B I G I S जो है जनरल इंश्योरेंस कंपनी जो है ये यहाँ पर शिमला के लिए जैसे वो नॉमिनेट की गई है, तो इसका अगर किसान भाई चाहे तो टोल फ्री नंबर भी इसका नोट कर सकते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बताएँ डॉक्टर साहब। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। ठीक है। हम्म हम्म।
तो मैं किसान भाइयों को बताना चाहूँगा कि उनका टोल फ्री नंबर लिख लें वो, ताकि अगर बाई the वे किसी का प्रीमियम किसी को अगर कोई शंका है या उनको कोई पैसा नहीं क्लेम लेने में कोई दिक्कत आ रही है तो उसके लिए वो लिख सकते हैं।
हाँ, बताएँ बताएँ डॉक्टर साहब। जी। हम्म। या क्लेम लेने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो। जी।
उनका नंबर लिख लो one eight zero zero two two one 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 one, ये एक नंबर है।
hmm. हम्म हम्म।
दूसरा नंबर इनका और लिख लो आप one eight zero zero one zero two one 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 one, ये दूसरा नंबर है।
hmm hmm.
तीसरा नंबर इनका one eight zero zero one two three two three one zero, ये एक S B I G I C की जो कंपनी है, S B I general insurance company है, वेदर बेस्ड जो हमारे काम कर रही है उसका नंबर है।
हम्म। हम्म हम्म।
और दूसरी जो आपकी कंपनी काम कर रही है जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में जो काम कर रही है उसका नंबर भी मैं बता देता हूँ।
जी जी जी।
न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी जो उसका नंबर भी नोट कर ले, टोल फ्री नंबर उसका भी नोट कर ले, one eight zero zero two zero nine one four one five.
हम्म। जी। अच्छा।
एक एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी भी काम कर रही है, दो कंपनियां काम कर रही हैं यहाँ पर जो है, उनका नंबर है one eight zero zero one one six five one five.
जी जी। हम्म।
ये इन कंपनियों के नंबर है।
अच्छा तो इसमें डॉक्टर साहब आपने जैसे बताया कि एक तो वेदर बेस्ड हो गए कि अगर मौसम की खराबी के कारण अगर किसी की फसल जो है वो उसको नुकसान पहुंचता है, और दूसरा किस वजह से आपने बताया था?
अगर ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, उसमें उसमें क्राइटेरिया ये है कि उसमें अब पहले होता था कि तैंतीस परसेंट से अगर आपका ज़्यादा नुकसान हो जाए तो इसमें जो है उसके क्लेम का हकदार होता है।
हाँ उसमें हाँ हाँ। अच्छा। नहीं नुकसान किस वजह से, मौसम की वजह से?
इसमें ऐसा है कि हम इसमें कई तरह से लेते हैं, जैसे क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट लेते हैं तो क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट हमारा एक बेस है,
हाँ। या फसल ही तैयार नहीं हुई, बीज खराब था।
उसके लिए भी है।
अच्छा।
जैसे आपका है सबसे पहले कि जैसे मैंने क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट कहा है, अगर किसी फार्मर्स के इसमें तीन चार चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म हम्म।
अगर किसी के इंडिविजुअल फार्मर्स ने, जैसे पहले इंडिविजुअल फार्मर्स को जो होता था उसको इसका लाभ नहीं मिलता था। लेकिन अब जो है सरकार ने इसमें जो इंडिविजुअल फार्मर्स है उसके लिए भी बेनिफिट किया है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
जैसे किसी के खेतों में पानी आ जाता है, अगर उसने इंश्योरेंस कराई है, क्योंकि दो तरह के इंश्योरेंस है इसमें, एक लोनी फार्मर्स है, एक नॉन लोनी फार्मर्स है।
जी। हाँ।
जो लोनी फार्मर्स हैं वो तो उनका तो ऑटोमेटिकली ये जो होगा बैंक वाले इंश्योरेंस हो जाएगा।
इंश्योर्ड हो जाता है मतलब जो जो लोन के ऊपर जो खेती कर रहा है उसका तो मतलब बैंक के माध्यम से ही उसका इंश्योरेंस हो जाएगा।
हाँ जी हाँ जी हाँ। हाँ जिसने किसान क्रेडिट कार्ड बनाया तो लोन
हाँ हाँ और जो अपने खर्चे से इसको कोई भी किसान जो है कोई फसल उगा रहा है तो अगर उसका नुकसान हो जाता है।
तो नॉन लोनी फार्मर्स है, अगर उसने भी इंश्योरेंस कराई है तो वो भी इसका पात्रता उसको इसमें पूरा बेनिफिट मिलेगा।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, इस योजना का जैसे आप बता रहे हैं जो फसल बीमा योजना है या दूसरी आपने बताया जो राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही है, इसका अगर लाभ लेना है तो सबसे पहले हमारे किसान भाई को क्या करना चाहिए?
वेदर बेस्ड
ये सिर्फ अच्छा एक दूसरी चीज़ ये तो कृषि की आपने बताया जैसे फसल की, इसमें क्या कोई हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स की अगर बात करें, फलदार पौधों के लिए भी ऐसी योजना कोई प्रदेश में चल रही है?
हाँ फलदार पौधों के लिए भी इसमें बेनिफिट मिल सकता है, फलदार पौधे भी इसमें वेदर बेस्ड में आ रहे हैं।
अच्छा, तो तो अगर हम अच्छा वेदर बेस में आ जाएगा। अगर हम पात्रता की बात करें कि अ, समस्त किसान के लिए, हर श्रेणी के किसान भाइयों के लिए स्कीम का वो उसके लिए जो है एलिजिबल हैं या कोई खास है या अ, जैसे हम कहें लघु हैं सीमांत किसानों के लिए?
हाँ जी। नहीं, इसमें किसान हर एक तरह के ले सकता है, इसमें बेनिफिट ले सकता है।
अच्छा, तो बेनिफिट की अगर बात करें तो लगभग जब आपकी कोई फसल का नुकसान होता है तो उसको कैसे करके आप उसमें आंकते हैं कि इसको कितना लाभ हमने देना है? कोई मार्केट प्राइस के हिसाब से हो सकता है कि या पिछला उसका आप रिकॉर्ड देखते हैं कि उस पर्टिकुलर जो खास तौर पर उस ज़मीन से या भूमि से उसको, उस खेत से उसको कितना आमदनी उसको हुई है, उसके हिसाब से कुछ उसको मिलता है?
इसमें ऐसा करते हैं हम, जैसे कि अब हमारा उसमें जो हम, जो टोटल रेट्स होता है उसका, जैसे अब हम गेहूँ की बात करें, जो तीस हज़ार रुपये हम उसका आंकते हैं, उसकी कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन जाता है, तो उसमें हम सत्तर अस्सी या सत्तर या उसके बेस पर अगर तो पूरा नुकसान हो जाए उसका, उस नुकसान के बेस पर ही हम उसको जो है इसका इंश्योरेंस का पैसा देते हैं।
हम्म हम्म। जी जी। अच्छा। हाँ जी हाँ जी। हम्म हम्म। अच्छा। आ, तो इसके साथ साथ अगर हम राज्य सरकार द्वारा जो विभिन्न योजनाएं चलाई जा रही है, एक आपने एक कहा था मृदा या सॉइल हेल्थ कार्ड की बात में आपने कहा था, हाँ, उसके बारे में थोड़ा बताएं आप।
हाँ, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना, इसमें मैं तो ये सर हर एक किसान से ये कहूँगा कि जैसे हम अपना खून का टेस्ट कराते हैं और उससे हमारे पता लग जाता है कि हमारे किस चीज़ की हमारे शरीर में कमी है या क्या बीमारी है हमारे, तो मैं चाहूँगा किसानों से कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण हमारी स्कीम है।
जी। जी। हम्म हम्म। जी। जी।
तो एक तो अब पहले तो हम इसको ऐसे करते थे कि हर किसान जो है कि किसानों के पास जा, लेकिन अब हमने जो जीपीएस के माध्यम से इसको जो है शुरू किया है।
अच्छा।
लेकिन हाल ही में हमने अब इसमें किया है कि जहाँ भी किसान जाएगा वो जीपीएस के माध्यम से इसका जो है अपना पंजीकृत करा सकता है।
हम्म हम्म।
और अगर कोई किसान इंडिविजुअल भी कराना चाहता है तो फ्री ऑफ कॉस्ट है ये सारे का सारा मृदा परीक्षण हमारा फ्री ऑफ कॉस्ट है।
हम्म। अच्छा।
और अगर कोई अपना इसमें दो तरह की होता है, जैसे सब्जी के लिए तो मैं चाहूँगा कि उसमें तो क्योंकि हमारे न्यूट्रिएंट्स जो है ज़्यादा यूज़ होते हैं तो उनको हर साल जो है इसमें मृदा परीक्षण कराना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन जो दूसरे है फार्मर जो सीरियल क्रॉप्स लगाते हैं वो तीन साल में एक बार करा सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन
अच्छा इस मृदा परीक्षण की अगर हम बात करें तो वो जो मृदा है जो वो जो मिट्टी है वो अपने खेत की वो कहाँ पर उसे छोड़नी होती है कहाँ पर ये टेस्ट होता है और लगभग कितने समय के बाद जो इसकी रिपोर्ट आती है?
ऐसा है कि इसमें हमारे जितने भी ब्लॉक है, हमारे आपको पता ही है कि हमारे ब्लॉक्स में एसएमएस बैठते हैं, उनके पास एयूज बैठते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
तो वैसे हम जो एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर्स होते हैं हमारे पास, वो इस कार्यक्रम के लिए हमने नियुक्त किए होते हैं।
हम्म हम्म।
उनको वो अगर बाई the वे किसी को नहीं भी आ सकता है तो वो भी हमारा इसमें मदद कर सकते हैं। अगर किसान भाई उनको कहे कि हमने जो है अपनी मृदा परीक्षण कराना है तो वो उसमें पूरी हेल्प कर सकते हैं।
जी। जी। नहीं वो मृदा परीक्षण फिर कहाँ कहाँ करवाते हैं आप?
मृदा परीक्षण जो हमारा यहाँ शिमला में है, शिमला में यहाँ पर हमारे पास थोरनबिल्ला में है, बाकी डिस्ट्रिक्ट में और स्टेट्स में और जगह हर एक डिस्ट्रिक्ट में जो है अपनी अपनी एक मृदा परीक्षण प्रयोगशाला हर एक डिस्ट्रिक्ट में है, हेडक्वार्टर पर हर एक जगह है।
इसकी प्रयोगशाला कहाँ है आपकी? अच्छा ज़िला शिमला में। ठीक। अच्छा अगर हम मृदा परीक्षण की अगर हम बात करें आप क्या समझते हैं इसका मुख्य जो लाभ की अगर हम बात करें किसान भाई को क्या है अगर वो मृदा परीक्षण करवाएँ?
तो मृदा परीक्षण का सबसे बड़ा लाभ ये है कि किसानों को ये पता चल जाएगा कि हमारे ही ज़मीन के अंदर किस चीज़ की कमी है।
हम्म। जी।
अगर आपको पता ही है कि अगर हम जैसे न्यूट्रिएंट्स हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं और उससे क्या हो रहा है कि हमारी सॉइल जो है वो जो है हमारी आजकल मृदा परीक्षण उसके द्वारा जो है वो बीमार पड़ रही है।
जी। हम्म।
जैसे कि आपको पंजाब में पता ही है कि वहाँ पर ज़्यादा फर्टिलाइज़र यूज़ करके अब वो जो है हमारे पे सस्टेनेबल जो एग्रीकल्चर है वो नहीं हो पा रहा है।
जी जी। अच्छा।
लेकिन हमारे पास जो हिमाचल में है अभी तक बहुत अच्छा स्कोप है और हम यहाँ की देखते कि मृदा को इसको उत्तम बनाने के लिए जो है अगर हम जितनी हम रिकमेंडेशन दें अगर उस ढंग से यूज़ करेंगे तो मैं एक तो कहूँगा कि एक तो जो हम खाद जो ज़्यादा यूज़ करते हैं उससे भी बच पाएंगे, हमारा पैसा भी बेकार नहीं जाएगा और जितनी इसकी ज़रूरत है उतना ही हमारे को इसमें जो है यूज़ करना चाहिए।
हम्म। ठीक है। हम्म। हाँ। जी। अच्छा एक आपने डॉक्टर साहब शुरू में कहा था कि मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना के बारे में उसके बारे में थोड़ा विस्तार से बताएँ।
हाँ, मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण हमारा कार्यक्रम है। देखा आपने कि बंदरों के आजकल आपको पता ही है कि हमारा हिमाचल जो सरकार है इसने एक बहुत ही अच्छी योजना चलाई है।
जी। जी। जी।
पहले इसमें आप इसमें जो हम सोलर फेंसिंग करते थे और उसमें जो हम अस्सी परसेंट और पचासी परसेंट सब्सिडी करते थे।
जी।
लोगों को इसमें पत मैं लोगों की किसान भाइयों की जानकारी के लिए बता दूं कि पचासी परसेंट जो है समूह में हम देते हैं, जैसे तीन या तीन से ऊपर किसान होंगे अगर वो इकट्ठा इस कार्यक्रम में भाग लेते हैं तो हम उनको पचासी परसेंट सब्सिडी देंगे।
हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन अगर इंडिविजुअल फार्मर्स करता है तो उसको अस्सी परसेंट सब्सिडी देंगे। लेकिन हाल ही में हमने जो है एक किसानों की बड़ी भारी मांग थी कि हमारे को जो है इसमें कांटेदार तार बाड़ लगाने का जो उसके लिए किसानों ने बोला था, इंडिविजुअल फार्मर्स के लिए बोला था।
हम्म जी। हम्म हम्म।
तो हाल ही में अभी हमने इसके जैसे कि मुख्यमंत्री जी ने अपने जो उसमें विधानसभा में भी बोला था कि हम इस पर भी सब्सिडी देंगे। तो मैं किसानों की उनको बता दूं और उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशी की बात है कि उसमें भी हमने जो है अब पचास परसेंट सब्सिडी जो है शुरू कर दी है।
जी। जी। जी।
इसमें दो तरह की हमारी सब्सिडियाँ हैं।
हम्म
एक तो हमारे कांटेदार तार बाड़ लगाने का जो है उसमें फार्मर्स लगा सकते हैं।
हम्म। हम्म
वो कांटेदार तार की आरसीसी पोल के साथ भी बाड़बंदी कर सकते हैं, जिसमें हम दो सौ पैंसठ रुपये औसतन जो उनको पड़ेंगे।
हम्म हम्म हम्म
और जो आपकी कांटेदार तार की लोहे की पोल होगा उसमें भी पचास परसेंट औसतन दो दो सौ आठ रुपये जो है उनको रनिंग मीटर के हिसाब से देना पड़ेगा।
जी। हम्म हम्म
और एक हमने चेन लिंक बाड़ लगाने का भी हम प्रावधान अब इसमें किया है हमने, जिसमें कि हम जो है नीचे जो है उसमें मैश लगाएंगे और उसके ऊपर जो है हम सोलर फेंसिंग लगाएंगे।
जी। जी। हम्म हम्म
अब होता क्या था कि नीचे से कई बार हमारे छोटे छोटे जानवर जो नीचे चले जाते थे और अब उससे करने के लिए जो हमने ये जो है इसमें पचास प्रतिशत सब्सिडी दे रहे हैं हम।
हम्म जी।
इसमें औसतन तीन सौ बीस रुपये आपका रनिंग मीटर पड़ेगा। और
अच्छा, ये तो डॉक्टर साहब जैसे आपने बताया कि विभिन्न हमने योजनाएं जो है चर्चा कर की है, जैसे चाहे वो केंद्र सरकार की हो, राज्य सरकार द्वारा प्रायोजित हो, लेकिन आप हमें बताएं कि हर योजना के साथ एक जो बजट है वो भी एक सीमित रहता है, तो आप कैसे सुनिश्चित करते हैं कि कौन से किसान को जो है लाभ पहुंचाना या उसका चयन करना, इसकी प्रक्रिया क्या रहती है ताकि किसी प्रकार का कोई भेदभाव ना हो?
देखो, हमारे पास, मैंने आपको पहले ही बताया कि हमारे हर ब्लॉक में एसएमएस बैठते हैं।
जी जी।
एसएमएस के पास एडीओज होते हैं और वहाँ पर एयूज होते हैं।
जी।
हमारे पास जो है एग्रीकल्चर एक्सटेंशन, जो हमारी लास्ट जो है एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर्स होते हैं।
हम्म
हम सभी किसानों से ये अनुरोध करेंगे कि वैसे तो हम जो फर्स्ट आएगा, first come first serve basis, यानी कि जो पहले अप्लाई करेगा, जो पात्र होगा, पात्र उम्मीदवार जो किसान होगा, हम उसको हम पहले देंगे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बजट सीमित होता है।
हम्म उसको आप लाभ देंगे तो हाँ, उसके अनुसार जो है आप चयन करते हैं, उनको लाभ पहुंचाते हैं।
हाँ जी, उसको।
डॉक्टर दत्ता, आप हमारे स्टूडियोज़ में इतनी अच्छी जानकारी हमारे किसान भाइयों को दी, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये था हमारा आज का कार्यक्रम। आप देखते रहिए दूरदर्शन। दीजिए डॉक्टर राजीव मेहता को इजाज़त। नमस्कार।